यह मुस्लिम मेरी गाड़ी के पास क्या कर रहा है इसके इतनी हिम्मत के इसने मेरी गाड़ी को हाथ लगाया इसको तो मैं बताती हूँ वहलो तो यहां कैसे खड़ा है और तेरी हिम्मत कैसे ही मेरी गाड़ी को हाथ लगाने की हाँ अरे नहीं नहीं मैम, आप गलत समझ रहे हैं, मैं आपका नया ड्राइवर हूँ, मैं तो बस काम पर आया उपने क्या, मेरा नया ड्राइवर, अपर किस ने रखा तुझे काम पर, मैंने तो नहीं रखा अरे नहीं नहीं मैम, मुझे पता है, आपने मुझे काम पे नहीं रखा, आपके जो भाईया आया ना, अभिशेक सर, उन्होंने मुझे काम पे रखा है, तो बस इसलिए आया था मैं क्या ? भैया ने रखा है ? ये भैया को पता नहीं है क्या ? कि मुझे मसल्मानों से कितनी नफरत है हलो ! भैया, ये नया ड्याएवर आपने रखा है , क्या? यह, ज्यूटी वो, अपने वाले की तवित खराब हुए दिना, तो ऑरजेंट में इसी को रखना पडा अरे भाईया आपको क्या मुसल्मानी मिला था क्या आपको नहीं पता मुझे मुस्लिम लोगों से कितनी नफरत है धीन आती है मुझे इन लोगों से मैं ना इसके साथ बिल्कुल कमपोटेबल नहीं हूँ अभी कभी चेंज करो इसे अरे चोटी तुझे तो पता है ना कोई और आप्शिन भी नहीं था तो एक दो दिन एज़स्ट कर ले मैं किसी और को देखता हू तक तक अरे यार भाईया ठीक है अरे मैम आप ऐसे क्यों बात कर रही है और मेरे मुसलिम होने से आपको क्या प्रॉबलम है मैं भी तो इंसान ही हूँ न अब यहो रहने दे अच्छे से बता है मुझे कि तुम कितने इंसान हो और कितने इंसानियत है तुम में जादा खुश होने की जुरुवत नहीं है क्योंकि मैं ना दो तिन दिन से जादा तुझे यहाँ पर टिकने नहीं दूंगी समझा और जैसी मुझे कोई नया ड्राइवर मिल गया ना तुझे यूँ नौकरी से निकाल दूंगी अब चुप-चाप से ना गाड़ी निकल मुझे बहुत लेट हो रहा है जी मैं गेट खोलता हूँ रहने दे मैं खुद कोल लूंगी यार कहां रह गिया ये ड्राइवर एक तो हमें इतना लेट हो रहा है उपर से मेरा दिमाग भी खराब हो रहा है श्वेता लेट भी तेरी होजे से ही हो रहा है मैंने तुझे इतनी बार बोल रहा है तुन्हें ने ड्राइवर को बेकार में सर पर चड़ा रखा है पुराने वाला ड्राइवर नी है नया वाला ड्राइवर है और तुझे पता है वो मुस्लिम है और मुझे तो मुस्लिम लोग बिलकुल पसंद नी है जब वो बंदा तुझे पसंद नी तो रखा क्यों से नोकरी पर है मैंने रखा है अरे मैं तो देखू तक न मुसलिम लोगों की तरफ, वो तो मेरे भाईया ने रख लिया उसे काम पर, नो जाने क्यूँ, लो आ गया, आजा, अब, सॉरी मैडम, मैं जानता हूँ मैं लेट हो गया, वो अच्छुली मैं गाड़ी लेके ही आ रहा था, रस्ते में गाड़ी पै जाने बनाती हो, कि ये हो गया, वो हो गया, मैंने जब तुम्हें एक घटे पहले कॉल कर दिया था, कि टाइम पर आजाना, तो तुम टाइम पर क्यों नहीं आए, यार, तुम्हारी बुजी से न, हम लेट हो गई, हमें पार्टी हो जाना है, ने, मैं मैं, मैं सच बोड़ जो रहा है, मेरे सारे फ्रेंड्स आगए पार्टी में, जी मैंनम, ये क्या है, वो मैंनम, इसमें न, मेरा कुर्टा पजामा है, वो दो हफ्ते बाद ही देना, तो इसलिए शॉपिंग कीती मैंने, पकड़ इसको, तिरी इतनी हिम्मत, कि तुने हमारी गाड़ी में ये सब स मुसल्मान रखा, तुझे न, हमने गाड़ी सरफ चलाने के लिए दिया है, ना कि शॉपिंग करने के लिए, ओ, तो आप समझी मैं, गाड़ी का न, कोई टायर पंचर नी हुआ था, तु बहाने कर रहा था, तु शॉपिंग कर रहा था, है न, मैंने तु भाईया को हजार पर बोले, कि इन जैसे लोगों को न काम पर बत रखा करो, मेरे भाईया है कि मांनते ल्ही है, रहे मैडम, यह कृळटा पर जामा मैंने घर के पास से ही लिया है, बस मेरे से गलती यह हुगई, कि मैं अपने साथ लिया है, मैं घर पे नहीं रखा लेकिन मेरको यह समझद नहीं आ रहा कि आपको मुंझे प्रॉब्लम क्या है हाँ, मैं हूँ मुसल्मान, लेकिन इससे आपको क्या दिक्कत है, आप Gregory मुझे सुना ही जा रही है तुम जैसे लोगों से सुर। सुर्फ नफरती की जा सकती है जैसी तुम्हारी हरकते है वो तो मेरी फूटी किसमत है कि हमें ना कुछ जैसे आदमी को काम पर रखना पड़ा अगर मेरे पास कोई दूसरा अप्शन होता ना तो तुझे मैं काम पर कभी नहीं रखती कपका निकाल चुकी होती धक्के मार कर अच्छा एसी जिल्लत तो और नहीं सहेगा क्या करेगा तु। तुनाड्यार है तो टॉटराइवर बन के रह समझा ड्राइवर हूं नहीं ड्राइवर था आपको मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत है ना तो ठीक है अपने लिए दूसरा ढ्राइवर दूम लीजेगा क्योंकि मुझे अभी नौकरी नहीं करनी चलता हूं खुदा आफिस और यह रखे गाड़ी की चाबी अरे सुन तो सही रुक या यह तो चला गया यार मुझे तो कार ड्राइव करने भी नहीं आती अब क्या करेंगे पार्टी के लिए लेट हो रहे हैं एक का हेलो भाई आप कहां तक पहुचे अरे वो ना एक अरजेंट मीटिंग आ गई तो एक कामगर तू कैप करके आजा लेकिन भाई आप इतनी रात को कैप कैसे करूं मैं अकेले आउं के शिट मेरा फोन सुच आफ हो गया अब क्या करूं मैं एक काम करती हूं लिफ्ट ही मांग लेती हूं लेकिन इतनी रात को मुझे लिफ्ट देगा कौन अरे वो देख कितनी सुंदर लटकी कड़ी है इतने सुंसान रास्ते पर अरे हाँ यार बोल तो बिलकुल सही रहा है लग बेक्दम मस तरी है बिलकुल लाल परी जैसी लग रही है चला इसके मज़े लेके आते अरे मैडम क्या हुआ अभी तो आप हाथ दे रहे थे अब हमें देख के मूझ क्यो फेर रहे हो अब आभी जाओ ना आपको लिफ्ट दे देते हैं अब मुझे कोई लिफ्ट नहीं चाहिए आप लोग जाए अरे मैडम बैठ जाओ ना आप इसकी टेंसन ले रहे हो आप इस ना ये विवास सही है यार ये सब क्या बक्वास करें जा रहे हो तुम हाँ मैंने कहा दिया ना एक बारी मुझे कही नी जाना है तुम लोग जाओ यहां से लगता है मैडम नाराज होगी है विने जड़ा उतरना यार मैडम को प्यार से मनाते है अरे बैन तू लगता भई तू यहां क्या कर रही है और वह इतनी सुंसान सड़क पे तो अब तक घर नहीं गई अरे वो अब वो अरे क्या वो और तेरा फोन भी सुच ओफ हा रहा है कब से कॉल कर रहा हूं अब वो मेरा फोन सुच ओफ हो गया था इसलिए मैं आपको कॉन्टेक्ट नी कर पाई विन आपको भेन बोल दिया वो उनके सामने बोलना पड़ा ताकि वो लोग निकल जाए अरे नहीं नहीं आप सौरी मत बोलिए मुझे तो आपको थैंक्यू बोलना चाहिए जो आप सही टाइम पर आगए मुझे बचाने वर्णा आज पता नहीं क्या ही हो जाता लेकिन आप बहुत शुक्रिया आज मेरी मदद करने के लिए I'm really sorry मैंने आपके साथ बहुत बुरा बरताफ किया सिरफ और सिरफ आपके धरम को लेकर मुझे माफ कर दीजे मुझे अफसोस है कि मैंने ऐसी गलती की नहीं मैं आप sorry मत बोलिए इसमें आपके कोई गलती नहीं है आजकल समाज में ऐसी सोच बनी हुई है सबकी एक दूसरे के सब दुश्मन बने बैठे हैं लेकिन जब तक हिंदू, मुस्लिम, सिक, हिसाई हापस में मिल बाटके नहीं रहेंगे साथ नहीं रहेंगे तब तक कि नफरत ऐसी ही चलती रहेंगी हमें अपनी सोच बदलनी पड़ेगी और देखना जिस दिन यह सोच बदली न उस दिन हिंदूस्तान भी बदल जाएगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा आपने बिल्कुल सही कहा आज सेना मैं किसी को किसी के धरम से जज नहीं करूंगी मैं आप एक काम कीजिए, आप मेरे साथ आईए, मेरी बाई कहीं पर खड़ी है, मैं आपको घर तक छोड़ देता हूँ, आईए